अगर देखा जाए तो Madam के पूरे व्लॉग का सबसे अच्छा और सच्चा पार्ट जो था ना, वो वही था कि जब वो बच्चा ता झा ये सब करके जो वो खेल रहा था और नानी बराबर में बैठी थी, कितना रिलैक्स उसको लग रहा था देखकर कि हाँ वाकई में बच्चा जो है पूरी शिद्दत के साथ खेल रहा है और खुश भी है। वरना तो भाई पूरा व्लॉग इतना सो नकली सो नकली के बस क्या ही बताऊं। चलिए Madam ने उसमें और क्या-क्या किया है आइए बातें करते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। शुरुआत में ये क्लिपिंग दिखा के फिर Madam ने पूरा दिन कैमरा नहीं उठाया, क्योंकि उनको व्लॉगिंग से कोई लेना देना नहीं है। उनका तो बस मन होता है जब रेसिपी डालनी होती है। और आजकल तो ये जो है Madam ki Duniya का नाम नहीं हो के इसको लिखना चाहिए था खाने की दुनिया, क्योंकि खाना खाना और सिर्फ और सिर्फ खाना। किसी के बर्थडे की फेवरेट खाना, अम्मी की फेवरेट खाना, किसी का उसका फेवरेट खाना। और अब क्योंकि मैंने शो में से देखा है तो मुझे वो बनाना है। अच्छा भाई एक बात बताओ, ये इतनी सो मच नौटंकी क्यों? वैसे तो आपको मठरी खानी है, ठीक है, आपने कुछ पीस उसके बेक कर लिए, लेकिन आधे से ज़्यादा तो आपने उसको फ्राई किया है। लेकिन फ्राई खा सकती हैं लेकिन आटा नहीं खा सकती, मैदा नहीं खा सकती, ज्वारे का खाएंगी। <laughs> ज्वार की मठरी बनाई और वो भी फ्राई करके। चाय में तो Madam ने दिखाया ही नहीं कि चाय में चीनी डाली थी क्या नहीं डाली थी, क्योंकि इनकी ईटिंग विंडो। अब वही एक बात बताओ, अगर ये इंटरमिटेंट फास्टिंग कर रही हैं तो कौन सी ऐसी विंडो है, ये कौन सा ऐसा अलाउ कर रहा है इनको कि आठ बजे इनको चाय नाश्ता करना है और उसके बाद इनको ईटिंग विंडो अपनी बंद करनी है। भाई साहब इसका मतलब फिर तो ये सुबह तीन बजे जो है, मतलब दिन के तीन बजे अपने ये शुरू करते होंगे। इन्होंने अपना ही ईटिंग विंडो बना रखा, भाई पर्सनल विंडो चल रहा है इनका। नहीं तो रेशो ये होता है कि या तो पाँच बजे आप खाना बंद कर दो तो वो साइकिल घूम जाता है, या फिर छः बजे आप खाना बंद कर दो। और बहुत ज़्यादा हुआ कि अगर आप वर्किंग हैं, ऑफिस में हैं, घर आते आते आपको लेट हो जाता है, तो बहुत हुआ तो मैक्सिमम सात बजे के बाद तो बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। और उसके बाद आपका साइकिल शुरू होता है सिक्सटीन बाय एट। ये होता है आपका इंटरमिटेंट फास्टिंग का रेशो, जिसको आपको इतना करना है, यानी कि सोलह घंटे आपकी फास्टिंग होनी है और एट घंटे आपकी खाने की ईटिंग विंडो होनी चाहिए। और उसको इन्होंने भाई अपने ही हिसाब से कर रखा है। और सबसे बड़ा फंडा तो जो ये कहती है ना, हाय गाइज मैं हूँ ये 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 dipikakakkaribrahim। भाई क्यों हो? आपने निकाह जिस नाम से किया है उस नाम को पुकारने में आपको इतना बुरा क्यों लगता है? क्यों आपने अपनी पसंद से नाम नहीं रखा था? आपके पास तो कितनी अच्छी चॉइस थी। देखो भाई, हम बच्चों का नाम रखते हैं, जब बच्चे होते हैं ना तो बच्चों को तो इतनी सेंस होती नहीं है, उनको यही नहीं पता कि हमारा नाम क्या रखा जा रहा है।
जो माँ बाप, बुआ, फूफी, चाचा, चाची, मामा, मामी, जिसने भी नाम रख दिया वो नाम रख दिया और वो पुकारा जाता है। और जब बच्चा बड़ा होता है तब उसको समझ में आता है कि ये मेरा नाम है और मेरे को इस नाम से पुकारा जाता है। जैसे कि आज जो जिस स्टेज में रू बेबी है तो उसको अब अपने नाम की थोड़ी पहचान हो गई है कि जब वो कहते हैं तो वो पलट कर देखता है। चलो भाई अच्छी बात है, थोड़ा स्लो है बट एटलीस्ट वो धीरे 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 रिकवर कर रहा है चीज़ों को, अपने जो माइलस्टोन है उनको अचीव करता जा रहा है, भले चाहे वो स्लो ही सही। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि madam को तो बड़ी अच्छी चॉइस मिली थी कि अपनी पसंद से, अपने चाहे नक्षत्रों के हिसाब से, चाहे फिर वो अपने न्यूमरोलॉजी के हिसाब से या किसी भी हिसाब से वो अपना नाम खुद चूज़ कर सकती थी। बहुत सारे लोगों ने, एक्टर ने किया है, एक्ट्रेस ने किया है, अपने नाम जो है न्यूमरोलॉजी के हिसाब से, एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से, अलग अलग चीज़ों के हिसाब से उनको चेंज कर दिया है। और जब आपको अपना नाम चूज़ करने का मौका मिल रहा था तो आप अपना नाम चूज़ कर लेती अपने तरीके से और फिर उसको पुकारती भी, क्योंकि तभी तो अच्छा लगता है जब आप नाम चेंज कर लो और उसी नाम से। आपको अपनी शादी से बहुत ज़्यादा प्यार है, लेकिन शादी में जो लिखे हुए नाम से, जिस नाम से आपकी शादी हुई है उससे बिल्कुल भी प्यार नहीं है। क्यों भाई अपने आप को पीपी का पकड़ क्यों कहलवाते हो? कहिए ना कि मैं फ़ैज़ा बेगम हूँ और मेरा नाम है फ़ैज़ा shoaibibrahim। अपनी असली पहचान, जिस पहचान को आज आप जी रहे हो, जिस घर में आप रह रहे हो, जिस घर के अब बड़ा अम्मी कहलवाना पसंद करती हैं भाई, अम्मी को अम्मी कहती हो, बिस्मिल्लाह सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहती हो, और कुछ लोगों के अकॉर्डिंग आप, आप रोज़े भी रखती हो, नमाज़ नहीं पढ़ती हो। क्या भाई आपने नमाज़ नहीं सीखी? हमने तो ऐसे भी बहुत सारे लोगों को देखा है जिन्होंने नमाज़ भी याद कर ली और कुरान भी पढ़ लिया। भले ही वो इस्लाम में पहले नहीं थे, किसी भी धर्म में थे, लेकिन बाद में उन्होंने जब इस्लाम कबूल कर लिया, चाहे अपने प्यार के लिए, चाहे अपने मन के लिए, चाहे उनके मन में ख्याल आया हो, चाहे उनको इस्लाम से प्यार हो गया हो, और उसके बाद उन्होंने ना केवल नमाज, कुरान और अपने सारे इस्लामिक चीज़ें जो हैं वो उस हिसाब से करनी शुरू कर दी। और आपने सिर्फ अम्मी कहलवाने के लिए और बस अपने शादी को निभाने के लिए सिर्फ इसलिए नाम चेंज किया था, ये तो बहुत गलत बात है madam. अपने उस नाम से पुकारो जिस नाम से आप दुनिया में जानी जाती हो, इस्लामिक तौर पर जानी जाती हो कि आप मैरिड हो, लेकिन आप मैरिड जिस नाम से थी ना वही नाम पुकारा करें, और दूसरों को भी कहें कि आप उसी नाम से मुझे पुकारिए। और रू बेबी का बड़ा अच्छा फेवरेट गेम है और उसको बड़ा अच्छा लगता है, ऐसे कपड़े से कवर कर देता। तो जैसे मैंने पहले ही कहा था कि अगर देखा जाए पूरे व्लॉग का तो सबसे अच्छा पार्ट वही था जो मुझे अच्छा लगा, जेन्युइन लगा और सच्चा लगा। देखो भाई, madam ने सुबह कैमरा उठाया और एक क्लिप शूट कर ली, और शाम को कैमरा उठाया और फिर कहती है कि अभी शाम हो रही है, मैंने दिन भर कुछ शूट नहीं करा था और अब हो गया है हमारी चाय का टाइम, तो मैं चाय के साथ बना रही हूँ ये मठरी, और पूरी रेसिपी में ना madam ने पूरा व्लॉग निकाल दिया। और ऐसे ही वेले लोग हैं जो बिना वजह की भी वो सारी चीज़ें देखने के लिए आ जाते हैं जो इनको खुद को सही से बनानी नहीं आती। जैसे कि पिछली बार मटन बिरयानी में कितना बड़ा पचका किया था, और व्यूज़ देखा जाए madam के तो भाई वो हो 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 माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह, पहले से भी ज़्यादा डाउन जा रहे हैं। देखो भाई, मैं जब ये पॉडकास्ट बना रही हूँ तब तक madam के व्लॉग को आए हुए पाँच घंटे हो चुके हैं और पाँच घंटे में पाँच लाख व्यूज़ भी नहीं आए हैं madam के इस पर तीन लाख छप्पन हज़ार व्यूज़ हैं जिस टाइम मैं अब पॉडकास्ट बना रही हूँ। तो देखो भाई, इतना गिर रहा है, जहाँ की एक घंटे में आप madam के वन मिलियन हो जाते थे, पाँच घंटे में वन पॉइंट वन या वन पॉइंट टू मिलियन हो जाते थे, वहाँ madam की ये नौबत आ गई है। तो सोच रही हैं कि चलो धीरे धीरे ही सही, चाहे कुछ ना सही, थोड़ा थोड़ा ही सही, कुछ ना कुछ डेली अपलोड कर दूँ। Madam अपलोड करने का तो सोच लिया, तो थोड़ा सा दिमाग भी लगा लिया होता कि मैं कम से कम कुछ ऐसा कंटेंट दूं जिससे कि लोगों को जो है कुछ अच्छा लगे, कुछ एंटरटेनिंग लगे। क्योंकि रेसिपी देखनी होगी तो हम मास्टर शेफ की क्यों ना देखें, आपकी क्यों देखें भाई, आपको तो खुद बनानी नहीं आती, आप तो खुद दूसरों की रेसिपीज़ चोरी करते हैं। और आज मैंने एक शो देखा था रात को, और आजकल हम वो मज़ेदार शो देखते हैं। और अब मैं अब madam जो है थोड़ी सी सोशलाइज होनी भी शुरू हो गई है कि भारती का शो आ रहा है। मैंने भारती से बात की थी, मैंने उसको मैसेज किया था, मैंने उसको कांग्रेट बोला था कि बहुत अच्छा शो है। और वहाँ पे हमने देखा था तंदूरी चाय। भाई साहब, मुझे तो ये समझ में नहीं आता ये लोग कौन सी दुनिया में जीते हैं। वैसे तो बड़ी दुनिया में घूमने की बातें करते हैं, खाने चाटने हर चीज़ की बातें करते हैं, पैसा खर्च करने की बात करते हैं, लेकिन इनको इतनी भी नॉलेज नहीं होती है कि तंदूरी चाय न जाने कितने सालों से चल रही है। मैं आपको बताऊं, मैंने अपनी फ़र्स्ट चाय जो है ना 2019 में पी थी, और वो भी कहाँ पे पी थी पता है? कानपुर में। जब तो मैं कानपुर शिफ्ट भी नहीं हुई थी, मगर मेरे हस्बैंड रहते थे तो मैं वहाँ पे गई थी। और वहाँ की जो गुमटी मार्केट है ना, वहाँ मैंने अपनी पहली तंदूरी चाय पी थी। जानती तो बहुत पहले से थी, लेकिन फ़र्स्ट टाइम एक्सपीरियंस करने का मौका जब मिला, हल्की हल्की भीनी भीनी सी बारिश हो रही थी, यही मौसम था, यही जो है महीना चल रहा था। और इस दौरान मैं और मेरा भाई दोनों, हम दोनों हस्बैंड के पास गए थे अपने किसी काम की वजह से। जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि गारमेंट शॉप है, मेरा काम भी है, और मैं कोई वेली नहीं हूँ। और जो लोग कहते हैं कि बस तुम्हें कोई और काम नहीं है, तो भाई अगर गिनती करोगे ना मेरे काम की तो बहुत सारी है। घर के काम है, बच्चों के काम है, उसके अलावा भी मैं एक जस्ट हाउस वाइफ नहीं हूँ, उसके अलावा भी मेरे पास बहुत सारे काम हैं। हम मैं अपने काम के सिलसिले में गई थी, मैं और मेरा भाई दोनों, और हमने अपनी फ़र्स्ट चाय वहाँ पर पी थी। और हल्की हल्की सी बड़ी गर्मा गर्म सी कुरकुरी सी वहाँ पे जो है नमक पारे बने, तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। तो मैं अपना बताऊँ, मैंने फ़र्स्ट एक्सपीरियंस अपना जो किया था वो 2019 में किया था। आपने अपनी तंदूरी चाय कब पी थी प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए कि आपने टेस्ट की है कि नहीं की है। की है तो भी हाँ बताइए, और नहीं की है अभी तक भी तो भी बताइए। और madam अब देख रही हैं टीवी शो में देखकर उनको तंदूरी चाय की याद आई है, तो वो घर पर ट्राई कर रही हैं। और उसमें भी आधे अधूरे पचके किए हैं। जो जो मटकी ली हुई है ना, उस मटकी को बहुत अच्छी तरीके से हीट किया जाता है, चाय को बहुत अच्छी बॉइलिंग कंडीशन में रखा जाता है और फिर उसको डाल दिया जाता है उसके अंदर। और उसको बॉयल होने के लिए वो जैसे उसके अंदर डालते हो ना, और उसको इतना पका लेते हैं वो आँच पर, और कोल पे या कोल पे पकाएं, अंगीठी पे पकाएं या फिर गैस पर पकाएं, वो इतना पका लेते हैं कि वो लगभग जो है ना थोड़ा सा या तो ब्राउनिश पे, तो ब्राउन तो खैर वो होता ही है, या तो थोड़ा सा वो हल्का सा हीट होके ब्लैकिश पे होना शुरू हो जाता है, या फिर जो ना थोड़ा सा और अलग कलर चेंज कर देता है। और उसी कंडीशन में उसमें चाय डाल दी जाती है एक बर्तन के अंदर करके, फिर उस बंदर बर्तन में से ओवरफ्लो होके उस बड़े पॉट में गिरती है, फिर उसमें से आपको कुल्हड़ में कर कर दी जाती है। बस madam वही एक्सपीरियंस वहाँ पे ले रही हैं, सासू मम्मा को भी बुला लिया है, अपनी मम्मा को भी बुला लिया है। और भाई इस दौरान ये दिखाने की कोशिश करी कि ओफो चालू तुम यहाँ पर नहीं हो तो देखो हमारे कितने मज़े आ रहे हैं, हम कितना एंजॉय कर रहे हैं, हमारी अपनी ओन फैमिली में एक आइडियल बहू हूँ और मैं एक अपनी सास के साथ अपनी मम्मी के साथ सबको मिलाकर रहती हूँ और अपने ससुराल में रहती हूँ और खुश रहती हूँ। तो भाई ये चालू को शेड करने का बहुत अच्छा तरीका था और मेरे हिसाब से शेड भी नहीं करना कहूँगी तो एक्चुअल में ऐसा ही होना चाहिए। ठीक है भाई उनकी मम्मी के कोई नहीं है करने वाला तो उन्होंने अपनी मम्मी को पास में रख रखा है, लेकिन अपने सास ससुर को नहीं छोड़ती, पूरी जिम्मेदारी निभाते हैं। चालू की तरह से नहीं कि भगोड़ों की तरह से सिर्फ भाग जाए, ना अपनी मम्मी का ख्याल पूरी तरह से रखती हैं और ना अपने इन लॉज का ख्याल पूरी तरह से रखती हैं, सिर्फ रखती हैं तो अपने मतलब के लिए रखती हैं। जनाब की नोक झोंक दिखाई कि मैं नहीं पीऊँगा, अच्छा भाई चलो भाई अब तो सात इतने साल उनको उंगलियों पे लिटरली गिनना पड़ा है कि हमारी शादी को कितने साल हो गए हैं, इतने साल में मैंने इतने आपको जो है अग्नि परीक्षा दे दी है, ये दे दिया है, प्यार साबित कर दिया है। अरे भाई मसाला चाय तुम्हें खा नहीं जाएगी, अगर आप एक बार में पी लोगे मसाला चाय तो कोई बुरी नहीं है। और जब भी सही बताऊं तो ऐसा जो मौसम चल रहा है ना इन दिनों बहुत वायरल चल रहा है, तो उस इम्यूनिटी सिस्टम आपका अच्छा कर देगी। तो एक बार अगर मसाला चाय पी लोगे तो कोई गलत बात नहीं है, पर नहीं तुम्हें तो अपनी ओवर एक्टिंग करनी है, नहीं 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 नहीं। और भाई madam तो madam है भाई, मैन चाइल्ड की बात हो और मम्मा ना माने और उनके लिए उनकी पसंद की चाय ना बनाए, ऐसा कैसे पॉसिबल है। चलो तो भाई दो जगह चाय बनाएगी, एक ये बनेगी और एक वो बनेगी। एक्सपीरियंस कर लिया, ओ मेरी चाय नहीं उबली, तो बेचारी जो है दिल जो है बेचारी का ऐसे हो गया, ओ मेरी बहू की चाय नहीं उबली, कोई बात नहीं आ जाएगी, देखो आ रही है धीरे धीरे, चलो खुश हो गए, मेहनत वसूल लाई, तुम इतनी मेहनत जो कर रही थी। भैया अम्मी भी खुश और बहू भी खुश, क्योंकि जिस चीज़ के लिए मेहनत कर रही थी वो रंग लाई। तो भाई यही सारे चोचलेबाजी थे उसमें। और बस चाय पी ली, मटरी खा ली, सबने तारीफ़ कर दी और अम्मी ने तो कुछ जम के ही तारीफ़ की है। भाई अम्मी तो बिना वजह की भी तारीफ़ करती है ना, मुझे तो सच में हंसी आती है कि कम से कम सच्ची तो बोलो, दिल से तो बोलो जो बोल रहे हो। हम नहीं कह रहे कि तुम ज़बरदस्ती का मत बोलो, बुरा बोलो, बट एटलीस्ट वो बोलो जो सही है। हाय बहुत अच्छी चाय बनी है, खुशबू भी आ रही है, मटरी भी बहुत अच्छी है। और मैंने एक चीज़ और नोटिस किया, अम्मी को भी नोज़ पिन बदलने का बहुत शौक है भाई, अपनी बेटी की तरह। जब चालू गई थी तब नोज़ पिन पहन रखी थी और अब नोज़ रिंग पहन रखी है, जरा ध्यान से देखेंगे तो दिख जाएगा आपको भी। पलट पलट के कह रही है चाय तो बहुत अच्छी है, हंस हंस के कह रही है चाय तो बहुत अच्छी है। ओ my God, अम्मी हर चाय की तारीफ़ करती हैं। कभी कहती हैं घर जैसी चाय अच्छी नहीं होती है, कहीं नहीं मिलती है, हम कहे तो चालू तुम्हें बना के दे दें हम।
और कभी कहती हैं जहाँ होटल में गए थे वहाँ पे जियो मॉल में, वहाँ की चाय बहुत अच्छी है, सच में शानू तुमने नहीं पी, बहुत अच्छी चाय है, ऐसी चाय हमने कहीं नहीं पी। भाई साहब डिसाइड कर लो रियली में चाय से सिर्फ चाय से प्यार है या अच्छी चाय से प्यार है, या आपको बस अननेसेसरी तारीफ़ करनी है। कह भी नहीं है। फिर शानू कहेंगे तुम तो हमेशा यही कहती हो कि अच्छी है, कि नहीं कहती नहीं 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 नहीं, कुछ कम ज़्यादा होता है तो अम्मी कह देती हैं। अरे भाई नहीं कहती हैं, उनको सिर्फ अच्छा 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 ही कहना है, क्योंकि उनको पिछले चार साल से ये पढ़ाया गया है, उनका ब्रेन वॉश कर दिया है, कोई बुरा नहीं बनाना, कोई कमी नहीं निकालना है, कुछ कुछ नहीं कहना, सिर्फ मुस्कुराना है और अच्छा है, बहुत अच्छा है, हाँ बहुत अच्छा है, ये सिर्फ यही वर्ड बोलने हैं। और भाई चाय लवर तो हमारी पिज़्ज़ा भी है, लेकिन चाय पिज़्ज़ा को नहीं मिली है। अच्छा भाई डायबिटीज़ अम्मी को भी है, डायबिटीज़ मम्मी को भी है, डायबिटीज़ madam को भी है, तो फिर डायबिटीज़ पिज़्ज़ा को भी है, तो फिर पिज़्ज़ा को चाय क्यों नहीं दी गई थी? हमने देखा सबके हाथ में कप थे, लेकिन पिज़्ज़ा के हाथ में कप नहीं थे। और भाई अगर किसी ने नोटिस किया हो तो जब से जो है इनकी मम्मी यहाँ पर रह रही हैं, पहले से ज़्यादा अच्छी और पहले से ज़्यादा हेल्दी हो रही हैं। हेल्दी बोले तो मतलब स्किन अच्छी हो गई, स्किन अब जो है ग्लो करने लगी है पहले से बहुत ज़्यादा, और सेहत भी पहले से मच बेटर हो गई है, क्योंकि हैप्पीनेस होती ही ऐसी चीज़ है भाई। अपना देवता मिला है खेलने के लिए, टाइम पास करने के लिए, एक नानी के लिए और क्या ही चाहिए। भले चाहे दुनिया उनको भले बोले कि नानी बनी नैनी, लेकिन उनको जो सुख मिल रहा है ना वो वाकई में अलग होता है। उसको बस वही अंदाज़ा लगा सकता है या वही उसको समझ सकता है जिसको वो सुख मिल रहा होता है, जो कि बेचारी अम्मी के नसीब में नहीं है, जो कि दादी का भी अलग सुख होता है, वो दादी को भी मिल सकता है, लेकिन दादी को वो नसीब ही नहीं है। जो अम-, मम्मी को नसीब है वो अम्मी को नसीब नहीं है। तो अम्मी के डायलॉग तो आपने सुन लिए, लेकिन मम्मी का क्या है, वो डायलॉग नहीं बोलती, वो सिर्फ आंखें बड़ी करती हैं और गर्दन हिलाती हैं ऐसे कि बहुत मज़े का बना है, बहुत अच्छा बना है। भाई बिना शब्द कर कर तो बता नहीं सकती क्योंकि ये पॉडकास्ट है, तो बस आप समझ जाइए और खुद ही कर लीजिएगा मेरी तरफ से, इस तरह से जिस तरह से मम्मी करती हैं। और मेरी बहू से अच्छा तो कोई बना ही नहीं सकता, कोई अच्छा बना ही नहीं सकता। चाय भी बहुत अच्छी बनी है और मठरी भी बहुत अच्छी बनी है। भाई साहब अपनी लाइन का वेट कर रही थी और अम्मी ने मन ही मन में याद कर लिया होगा कि मुझे कौन सी वाली लाइन बोलनी है जिससे मेरी बहू जो है गद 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 खुश हो जाए। अब madam कहती हैं चखने की बारी madam की आ जाती है। पहले तो पूरे घर में घूम रही थी, सारे घर ने खा लिया, लेकिन ये पूरे घर में कभी इधर घूम रही है कभी उधर घूम रही है। फाइनली लास्ट में आकर बैठ जाती हैं, कहती हैं हाँ मठरी तो बहुत अच्छी बनी है। अब चाय की बारी है कि चाय भी चख के देख लेती हूँ, हम्म ठीक है, अच्छा फ्लेवर आ रहा है, कम आ रहा है थोड़ा सा, तो नेक्स्ट टाइम हम थोड़ा और अच्छा बनाएंगे। मगर मैं तो भाई यही कहूँगी कि madam प्लीज़ व्लॉग अच्छा बनाइए जिससे कि लोगों को कुछ मिले आपके व्लॉग में एंटरटेन होने के लिए, क्योंकि लोग जब आपके व्लॉग देखते हैं या लोग कोई भी, कोई भी हो, चाहे वो पहले से देख रहा हो चाहे फिर नया व्यूअर हो, वो जो भी देखता है ना, वो अपने एंटरटेनमेंट के लिए, अपने अच्छे टाइम बिताने के लिए देखता है, ना कि बोर होने के लिए, ना कि रेसिपी चैनल देखने के लिए। क्योंकि अगर किसी को रेसिपी ही देखनी होगी तो भाई किसी कुकिंग चैनल पे नहीं जाएगा। चलो इसी सजेशन को अगर आपको सुनना है तो सुनिएगा, नहीं तो भाई क्या ही कह सकते हैं। इसी के साथ एंड करते हैं पॉडकास्ट को। I hope आपको पसंद आया हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें कुछ था नहीं, लेकिन जो था वो हमने आपके साथ पेश किया। I hope आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो subscribe कीजिएगा। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट video में। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।